क्लास नाइन्थ आपकी जैसी भी हो, लेकिन class 10th में तो भाई मुझे आग लगा देनी है। ये एटीट्यूड से अगर आपने अपनी class 10th शुरू करी ना, बिलीव मी आपको कोई भी रोक नहीं सकता एक बेस्ट स्टूडेंट बनने से। तो यार ये मुझे कमेंट आया एक स्टूडेंट का और उसने बहुत प्यार से लिखा कि दी प्लीज़ मुझे class 10th का नया वीडियो बना के दो कि मुझे किस तरह से पढ़ना चाहिए। क्लास 9th मेरी अच्छी नहीं थी कुछ खास, लेकिन इस साल मुझे बहुत अच्छा करना है। और यही कहानी I know आप में से भी काफ़ी सारी स्टूडेंट्स की होगी, है ना। तो देखो भाई, पहली बात तो अगर आपकी class 9th अच्छी नहीं भी थी, ज़्यादा अच्छी नहीं थी, मतलब हमें उम्मीद होती हमसे ज़्यादा, तो कोई बात नहीं, उसको साइड पे कर दो, ठीक है, क्योंकि वो पास्ट था, वो निकल गया। अब हम बात करेंगे जो आने वाला है, जो प्रेजेंट है, जो खड़ा है, जो है हमारी class 10th। Okay, class 10th आपकी बेस्ट होने वाली है, हर एक स्टूडेंट की class 10th बेस्ट होने वाली है। अगर आपने ये जो वीडियो है class 10th से पहले देख ली और पूरे साल जो मैं आपको बातें बताने वाली हूँ उसको ढंग से, ठीक है, फॉलो कर लिया और इन बातों को अगर आपने पकड़ लिया ना, तो आपकी class 10th भाई बहुत ईजिली और बहुत ज़्यादा आराम से बिना ज़्यादा एफर्ट लगाए तुम जो है ना class 10th में 95 प्लस लेकर आओगे and you will become the best of yourself. और सेकंड जो मैं आपको एक बात कहना चाहूँगी कि class 10th को हम बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से तो देखते ही हैं कि भाई बोर्ड की क्लास है, टफ होगी, कैसी होगी पता नहीं, डर लगता है, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, ये सभी क्वेश्चंस हम सबके दिमाग में होते हैं। इन सब क्वेश्चंस को आज मैं क्लियर करने वाली हूँ, आपको tips बताने वाली हूँ। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात तो भाई टाइम टेबल, डिस्ट्रैक्शन और प्रोकास्टिनेशन। अगर इन तीन शब्दों में मैं आपको बताऊं तो भाई यही तीन चीज़ें होती हैं जहाँ पे हम बार-बार वीक हो जाते हैं। ये हमारे बिगेस्ट वीकेस्ट पॉइंट है, ठीक है। हम बार-बार टाइम टेबल्स बनाते हैं और उसको हम फॉलो नहीं कर पाते, जिसकी वजह से हम बार-बार डिस्ट्रैक्ट होते रहते हैं। डिस्ट्रैक्शन के लिए हमारा फ़ोन काफ़ी है, हमारे पास काफ़ी ज़्यादा टेक्नोलॉजी है, और फिर उसके बाद हमें अच्छा नहीं लगता और हम उस काम को टालते रहते हैं, आलस मारते रहते हैं। ये तीन सबसे बड़ी मैं आपको कहूँगी आपके दुश्मन है, ठीक है। लास्ट क्लास में भी आपके साथ ये चीज़ें हुई होंगी, तो आपको इन चीज़ों पे सबसे पहले तो कंट्रोल करना है। Starting में यार कॉन्शियसली याद रखना है, अवेयर रहना है कि भाई इस साल हमें ये गलतियाँ रिपीट नहीं करनी। टाइम टेबल ज़रूरी नहीं कि मुझे रिजिड ही फॉलो करना है, अपने अकॉर्डिंगली, अपनी रूटीन के अकॉर्डिंगली चेंज करते रहना, ठीक है। डिस्ट्रैक्ट हो गए बट कोई बात नहीं, अपने आप को वापस ट्रैक पे लेकर आना है। Then I know that जब हम डिस्ट्रैक्ट होते हैं तो हम स्ट्रेस में जाते हैं, स्ट्रेस में जाते हैं तो मन नहीं करता पढ़ने का। तो वहाँ से अपने आप को सीखना है कि भाई मुझे अवेयर रहना है कि मेरे साथ ये चीज़ें हो रही हैं, बिकॉज़ ये चीज़ें हमारी पार्ट है स्टडी का, क्योंकि स्टडी हम लोगों को बोरिंग लगती है तो ये चीज़ें होती ही होती हैं, इसलिए मैं आपको ये चीज़ बता रही थी। ओके, तो चलो अब हम बात कर लेते हैं अपने मेन मुद्दे के बारे में कि भाई 95 प्लस का मंत्रा क्या है, how to score 95 plus. यार मैं आपको एक बात तो बताना भूल ही गई, अगर आप चैनल पे न्यू आए हो, ठीक है, तो मैं आपको अपने आप से इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ। मेरा नाम है Manisha Marwaha and you can call me your Manisha दीदी। ओके, अब मुझे आप अपने बारे में बताना, आपका क्या नाम है, क्लास तो भैया आप class 10th के ही हो गए हैं ना, और अपनी एम बताना कि भाई इस बार आप class 10th में क्या एम कर रहे हो, क्या आप 95 प्लस एम कर रहे हो या फिर आप ये एम कर रहे हो कि मुझे बेस्ट वर्जन बनना है इस बार अपने क्लास का, लाइक बेस्ट बन के दिखाना है in every way. Okay, whatever it is, comment ज़रूर करना, मैं आपके कमेंट्स का वेट करूँगी। ओके, तो चलो लेट्स स्टार्ट। 95 प्लस का क्या मंत्र है? तो देखो यार 95 प्लस आप दोनों तरीके से लेकर आ सकते हो, डिपेंड करता है कि तुम्हें आसानी से चाहिए 95 प्लस, ठीक है, तुम मज़े मज़े से ज़्यादा एफर्ट नहीं लगाए आराम से भी लेकर आ सकते हो, या फिर तुम अपने दिमाग का दही करके भी लेकर आ सकते हो। चॉइस इज़ यूअर्स। ओके, तो हमारे पास दो रास्ते हैं, तुम्हें चूज़ करना है तुम्हें किधर जाना है। तो पहले बात कर लेते हैं कि भाई what is your easy way. तो सबसे पहले तो जो ईजी वे है ना, अगर मैं उसको एक लाइन में सम अप करूँ तो वो है कि डेली अपनी क्लास लगाओ और ढंग से लगाओ, अटेंटिव होके लगाओ। अगर आपने ये एक चीज़ कर ली ना, डेली अपनी क्लास अटेंड करी ढंग से और अटेंटिव होके कि टीचर क्या पढ़ा रहा है, उस समय आपको किसी से बात नहीं करनी, आपको कॉरिडोर में नहीं देखना, आपको विंडो से बाहर नहीं देखना। अगर आपने ये चीज़ कर ली then you are all set, ठीक है। उसके बाद आपको कुछ और करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि जब आपने ये चीज़ कर ली ना, आपके अपने आप आप डाउट्स पूछोगे, क्योंकि पहली बार पढ़ोगे क्लास में बिल्कुल मत डरना डाउट पूछने के लिए, ज़रूर अपने डाउट्स पूछना, आपके डाउट्स आएंगे आप डाउट्स पूछोगे। जब आप डेली क्लास लगाओगे आपके नोट्स वेल प्रिपेयर्ड रहेंगे। ओके, आप घर जाके उसको पढ़ने की कोशिश करोगे तो आप उसमें खुद से सेल्फ रिटन नोट्स भी ऐड करोगे, राइट। और जब आप ये दो चीज़ें करोगे तो आप टेस्ट से भी दूर नहीं भागोगे, आप आराम से ईजिली जो आपके वीकली टेस्ट होते हैं, मंडे टेस्ट होते हैं, सैटरडे टेस्ट होते हैं, आप उनको आराम से दे सकते हो, राइट। तो that is the easy way कि भाई बस रेगुलर रहो क्लास में और अटेंटिवली, एक जो शब्द है ना, ध्यान से अपनी क्लास को अटेंड करो। दूसरा है भाई आपकी aim, what do you want to become, right, कि आप क्या बनना चाहते हो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि रास्ता बहुत लंबा है। Class 10th कोई 2-3 महीनों की बात नहीं है, right. You are going to be here for 10 months around. Okay, तो यहाँ पर आपको ये चीज़ याद रखनी पड़ेगी कि भाई हमको क्यों करना है, मुझे एक अच्छा स्टूडेंट बनना है, मुझे बेस्ट वे में निकल कर आना है, मुझे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में भी पार्टिसिपेट करना है, मुझे अच्छा स्पीकर बनना है, मुझे अपने आप को एकदम बेस्ट पर्सनैलिटी में लेकर आना है। ये आपकी एम हो सकती है। आपकी एम ये हो सकती है कि मुझे यार लास्ट क्लास में अच्छे नंबर नहीं आए थे, this time I have to score good marks, मुझे 95 प्लस लेकर आने हैं। दिस टाइम मुझे अपने लिए अच्छे नंबर लेकर आने हैं, मुझे अपने पेरेंट्स के लिए अच्छे नंबर लेकर आने हैं, मुझे अपने पेरेंट्स को प्राउड फील कराना, वट एवर योर एम, ठीक है, वो आप मुझे लिख कर बताओगे कमेंट्स में नीचे। ओके, ये अगर आपकी चीज़ क्लियर है तो आप इजी वे से नंबर लेकर आ सकते हो, क्योंकि आप डे वन से रेडी रहोगे अपने माइंड सेट के साथ कि मुझे क्यों पढ़ना है और मुझे डेली क्यों ढंग से पढ़ना है। ओके, दूसरा वे क्या है जो मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स फॉलो करते हैं, Starting में ढंग से नहीं पढ़ेंगे, लेक्चर्स ढंग से अटेंड नहीं करेंगे, फिजिकली वहाँ पे प्रेजेंट होंगे लेकिन मेंटली कहीं और खोए होंगे। ओके, जिसकी वजह से क्लास में समझ नहीं आता, बैकलॉग क्रिएट होता है। बैकलॉग क्रिएट होता है तो दिमाग में स्ट्रेस आता है, यार कैसे करेंगे कैसे करेंगे। टीचर आगे चलती रहती है, आप पीछे रहते जाते हो। टीचर अगला चैप्टर कराती है, आपका पिछला पड़ा होता है अभी। टीचर टेस्ट देती है एंड यू आर लाइक मेरे को तो समझ ही नहीं आया था मैं टेस्ट कैसे दूँ। इसकी वजह से क्या होता है, आपका एक गैप आ जाता है जो धीरे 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 बढ़ता जाता है, क्योंकि टीचर कॉन्टिन्यूसली आगे जाती जाती है और आप वहीं पे खड़े रहते हो या आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा स्लो होती है। तो ये चीज़ हमें बिल्कुल भी नहीं करनी। ओके, अगर आपको लगता है कि आपने एक दिन छुट्टी मार ली, कोई बात नहीं, उस दिन का जो बैकलॉग का सिलेबस है उसी दिन अपने फ्रेंड को व्हाट्सएप करो, उसे मंगवाओ और उसी दिन कवर अप कर लो। ओके, जो भी बैकलॉग होता है ना उसको जितना आप जल्दी कर सको उतना आपको कहते हैं ना कम नुकसान होता है, उतना बेयर मिनिमम आप नुकसान सह सकते हो। तो बैकलॉग सबसे बड़ी आपका मैं कह सकती हूँ दुश्मन है, एनिमी है, इससे आपको बच के रहना है। क्योंकि जब बैक-, बैकलॉग होता है तो आपको स्ट्रेस भी होता है, क्योंकि फिर ना आप इंजॉय कर पाते हो। अगर आप टीवी भी देख रहे होगे, आप खेलने भी जा रहे होगे, आपके दिमाग में हमेशा वो रहेगा यार अभी पिछला पड़ा है, पिछला पड़ा है, नहीं रहेगा अच्छा। ओके, फिर उसकी वजह से गिल्ट आता है। ऑब्वियसली अगर स्ट्रेस आता है तो आपको फिर कुछ भी अच्छा नहीं लगता, आपको बुरा लगता है, आपको गिल्टी भी फील होता है, मैंने क्यों करा, ऐसा नहीं करना चाहिए था। फिर उसके लिए आपको motivation चाहिए होती है कि यार कोई मुझे आके मोटिवेट करे ताकि मैं एकदम भर के मेरे में motivation आ जाए और जितना भी बैकलॉग है मैं उसको एक दो दिन में कंप्लीट कर दूँ। तो ये एक साइकिल बन जाता है जिसकी वजह से हम एक ट्रैप में फंस जाते हैं। तो बेसिकली आपको इस साइकिल से बचना है। ये साइकिल आपको सच में बहुत ज़्यादा पीछे ले जाता है। वेयर एज अगर आप दोनों तरफ देखोगे ना तो दोनों चीज़ें डेली वन बाय वन होती है, ठीक है। अगर आप इसको भी डेली करोगे आपको फील नहीं होगा, आपको पता नहीं लगेगा मैं एफर्ट्स लगा भी रहा हूँ, बट वो डेली छोटा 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 जो माइनर माइनर एफर्ट्स है ना आपको बहुत आगे ले जाता है। इसी तरह से डेली आपको यहाँ पे भी रियलाइज़ नहीं होगा कि आपका बैकलॉग हो रहा है या फिर आप पीछे आ रहे हो, लेकिन डेली थोड़ा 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 पीछे आते आते आप बहुत ज़्यादा पीछे आ जाते हो। तो ये डेली की बात है, डेली अगर आप ध्यान दोगे तो बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं होगी। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं N C E R T sufficient, ठीक है। आपके class 10th के सब्जेक्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं कि आपको थोड़ा आइडिया तो मिल जाए कि भैया आप class 10th में क्या पढ़ने वाले हो, what you are going to study और वो कैसा दिखने वाला है आपके लिए। ओके, पहली बात तो आपके दिमाग में आ रहा होगा आर डी शर्मा फॉलो करें, आर एस अग्रवाल ले या फिर एस चांद ले, कौन सी बुक्स को ले, कौन सी रेफरेंस ले। एन सी ई आर टी पहली बात तो उसको पकड़ लो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप बार बार जितनी बार आप देखोगे ना पेपर्स सी बी एस ई के लास्ट ईयर्स के, आपको हमेशा दिखेगा कि एन सी ई आर टी जो है ना बार बार वहीं से सामान पूछा जाता है, बार बार वहीं से चीज़ें पूछी जाती हैं, तो एन सी ई आर टी पे ज़रूर स्टिक रहो। ओके, दूसरा एन सी ई आर टी को फॉलो करना है Starting में, उसके बाद देखेंगे अगर आपको किसी रेफरेंस की ज़रूरत पड़ेगी तो ले लेना, ज़रूरत नहीं पड़ती, अगर पड़ती भी है तो सिर्फ साइंस या फिर मैथ्स के लिए। ओके, बस Starting से याद रखो कि जो आपकी केमिस्ट्री है class 9th की, अगर आपने वहाँ पे, अ, वैलेंसी अच्छी तरह से नहीं पढ़ी, ठीक है, या एटॉमिक नंबर्स को अच्छी तरह से नहीं समझा, किस तरह से निकालते हैं, क्या होता है, तो वो चीज़ें थोड़ी सी कवर अप कर लेना, समझ लेना, क्योंकि वो class 9th केमिस्ट्री, जो class 9th केमिस्ट्री है वो class 10th का बेस बनती है। इनफैक्ट जो पूरी class 9th की साइंस है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है class 10th का बेस बनाने के लिए। सिमिलरली अगर हम फिजिक्स की बात करें तो जो फिजिक्स है ना, Starting से अपने बेसिक स्ट्रॉन्ग रखना। Similarly for chemistry, but chemistry जो है ना स्टूडेंट्स को रट्टाफिकेशन ज़्यादा लगती है, क्योंकि उसमें होता है कि आपको बैलेंसिंग समझ नहीं आएगी पहले दिन, जब आप पहला चैप्टर करोगे बैलेंसिंग द इक्वेशन, आप समझोगे नहीं ये कैसे करना है। बट बिलीव मी, एक बार करना, दो बार करना, दो दिन लगेंगे, बट तुम्हें समझ आएगी अगर तुम जेन्युइनली खुद से एफर्ट्स लगा रहे होगे। अगर तुम खुद से एफर्ट्स नहीं लगाओगे, जस्ट बिकॉज सभी लोग ये कहते हैं कि केमिस्ट्री टफ होती है और तुमने अपने दिमाग में एक वो बना ली है स्टेटमेंट कि केमिस्ट्री टफ होती है, तो फिर सच में आपको केमिस्ट्री टफ ही लगेगी। बट अगर तुम एक्चुअल में देखोगे कि यार कोई बात नहीं, मैं देखता हूँ केमिस्ट्री टफ क्यों है, ओके लेट मी ट्राई, मैं अभी देखती हूँ, उसको पढ़ने की कोशिश करती हूँ, समझती हूँ, तो तुम सच में कर लोगे। ओके, फिजिक्स भी टफ लगती है बच्चों को, ठीक है, क्योंकि न्यूमेरिकल्स होते हैं, बट सच में ईजी होती है। लाइट वाला चैप्टर, इलेक्ट्रिसिटी वाला चैप्टर बच्चे कहते हैं हमें टफ लगता है, बट अगेन अगर तुम Starting से पढ़ोगे ना, ढंग से समझोगे लाइट क्या होती है, इसके रे डायग्राम्स क्या होते हैं, इसका क्या रूल फॉलो होता है, अगर प्रॉपरली रूल फॉलो करोगे तो ढंग से होगा। न्यूमेरिकल्स के अगर प्रॉपरली समझोगे, यू क्या होता है, वी क्या होता है, कौन सा डिस्टेंस का होता है, तुम कर लोगे। ओके, ठीक है। देन आता है bio. Bio is easy, okay, इसमें आपको डायग्राम्स, फंक्शनिंग, यही सब चीज़ें याद करनी है। बायो बहुत ईजी है, आराम से कर लोगे, स्कोरिंग भी बहुत ज़्यादा होती है। देन हम बात कर लेते हैं मैथ्स के बारे में। मैथ्स डेली करना, ठीक है। मैथ्स अगर तुम डेली करोगे ना तो ये तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड बन जाएगा और ये बहुत बहुत ज़्यादा स्कोरिंग है, ठीक है। मैथ्स से सबसे मैथ्स, मैथ्स में ना तुम हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड लेकर आ सकते हो अगर तुम इसको डेली करोगे। बाकी तो बेसिक तो ना हर एक में आपको कॉन्सेप्ट तो Starting से ही समझ के चलना है। Starting में बिल्डअप अच्छा रखोगे ना, कहते हैं ना घर की अगर नींव अच्छी होगी तो धीरे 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 तुम्हारा घर भी बहुत बढ़िया बनेगा ऊपर तक, ओके। देन लैंग्वेजेस के बारे में बात कर लेते हैं। हिंदी है, इंग्लिश है, जज आप संस्कृत जो भी आप लेने वाले हो, ठीक है। लैंग्वेजेस बहुत ज़्यादा स्कोरिंग होती हैं और इसके लिए आपको डेली पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं होती। इसके लिए बस तुम्हें क्लास में ढंग से अपने आँख, दिमाग, कान खोल कर बैठना होता है। अगर आपने ढंग से क्लास में समझ लिया ना तो आपकी लैंग्वेज काफ़ी बढ़िया तरीके से कवर अप हो जाती है और फिर आप जो है ना लैंग्वेज को जब भी आपके टेस्ट होते हैं तभी अगर आप पढ़ोगे ना तब भी आपके अच्छे नंबर आएंगे और लैंग्वेज बहुत ज़्यादा स्कोरिंग होती है। तो इसलिए हमेशा क्लास में अटेंटिव रहो, इसके लिए आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं। क्लास में बढ़िया तरीके से सुनोगे, होमवर्क टू द पॉइंट करके जाओगे डेली, तो लैंग्वेज आपकी अपने आप बढ़िया तरीके से कवर अप हो जाएगी। ओके, तो आई होप कि अब आपको चीज़ें समझ आ गई होंगी कि आपको class 10th में किस तरह से प्रिपेयर करना है। Class 10th का एक ओवरऑल व्यू मिल गया होगा कि भाई क्या है आपकी class 10th। ओके, डरने की कोई बात नहीं है, हाँ, बट अगर आप नहीं पढ़ेंगे, Starting से साथ साथ नहीं चलोगे तो फिर डरने की बात हो जाती है। अगर आप पिछले साल के बच्चों को भी देखोगे, जिन स्टूडेंट्स ने Starting से चीज़ें करी होती है ना, उनके लिए Boards बहुत ज़्यादा आसान हो जाते हैं और वो बच्चे आराम से 95 प्लस लेकर जाते हैं और उनकी 2-3 बार रिवीजन्स भी हो जाती हैं, वो पी वाई क्यूज़ भी कर लेते हैं, वो एन सी आर टी भी 2-3 बार कर लेते हैं। और लेकिन जो बच्चे अगस्त में या फिर नवंबर में जाके पढ़ना शुरू करते हैं, एकदम एंड, ठीक है, एंड वाले 4 महीने में, वो बच्चे अगर बहुत ज़्यादा मेहनत कर लें तो जाके 92, 90 ले आते हैं, अगर बहुत ज़्यादा मेहनत करें तो। अगर नहीं करते तो 80 या फिर 85 तक ही रह जाते हैं। ओके, चलो अब हम बात कर लेते हैं एक्स्ट्रा tips, जो मुझे लगता है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है study के साथ आपकी जो as a class, class 10th बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई ये class 10th है क्या, है ना। यहाँ पे मैंने आपको बताया कि आपको एंजॉय भी करना है, this is your last class in the school जहाँ पे आप मज़े मार सकते हो। नहीं तो फिर इलेवन ट्वेल्थ में तो सब तुम्हें कहेंगे बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ ले पढ़ ले, ठीक है। इलेवेंथ ट्वेल्थ के बाद तो तुम्हें करियर बनाना होता है, काफ़ी ज़्यादा सिरदर्दी हो जाती है वहाँ पे। ओके, तो कुछ एक्स्ट्रा tips फॉर यू। पहली बात तो जितने भी आपकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ है उनमें पार्टिसिपेट करो। डिबेट्स हो रही हैं जाके पार्टिसिपेट करो, डांस हो रहा है जाके कूद जाओ, ठीक है। नहीं करना आता कोई बात नहीं, तुम अपना नाम लिखवा दो, टीचर बाहर निकाल दे तो अलग बात है, लेकिन तुम अपना नाम लिखवा दो, ठीक है। अ, कोई पोइम कंपटीशन हो रहा है, स्पीकिंग कंपटीशन हो रहा है, ओरेटर कंपटीशन कुछ भी हो रहा है, जाके पार्टिसिपेट करो, ठीक है। माना तुम्हें कॉन्फिडेंस कम हो सकता है, माना तुम इंट्रोवर्ट हो सकते हो, माना तुम शाय हो, ठीक है, तुम कुछ भी हो सकते हो, लेकिन स्टिल जाके अपना नाम लिखवा देना हिम्मत से, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि तुम्हारी पर्सनैलिटी इस पॉइंट पे डेवलप हो, तुम अपनी बात रखना सीख सको। देखो यार, दुनिया बहुत ज़्यादा तुम्हें दबाएगी अगर तुम खुद के लिए बोलना सीखोगे नहीं। ऑन ए सीरियस नोट, अपने लिए बोलना सीखो, ठीक है, एक अच्छा स्पीकर बनो, बढ़िया होता है, ओके। देन आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपके पर्सनैलिटी बिल्डअप होगी इस तरीके से। और फिर हम बात कर लेते हैं भाई चूज़ करेक्टली, क्या योर फ्रेंड्स, आपके फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं इस पूरी जर्नी में, राइट। आप class 10 में बेस्ट फ्रेंड्स बनाओगे, ठीक है, बी एफ एफ बनाओगे, बेस्ट फ्रेंड फॉर एवर्स, है ना, जो भी आप बनाने वाले हो उनको बहुत ज़्यादा ढंग से सही तरीके से चूज़ करना, क्योंकि ये लोग ऐसे होते हैं ना जो आपके पूरे class 10th की जर्नी में आपके साथ रहने वाले हैं। इनके प्रभाव में आके, ठीक है, you will going to study. अगर आपके फ्रेंड्स पढ़ाकू किस्म के होंगे, आपको पढ़ना अच्छा लगने लग पड़ेगा, क्योंकि वो पढ़ाकू हैं, वो हर समय पढ़ रहे होंगे, वो हर समय स्टडी से रिलेटेड बात कर रहे होंगे, कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा क्यूरियस बातें करेंगे जो कि स्टडी से रिलेटेड रहेगी, आपको अपने आप पढ़ने का मन करेगा। अगर आपके फ्रेंड्स फुकरीबाज होंगे, ठीक है, फालतू पंती गेड़ी मार ले, आजा घूम आते हैं, चक्कर लगाते हैं ना, तो आपका मन भी वैसा ही करेगा, क्योंकि जो आपका इन्वायरमेंट है ना वो आपको बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करता है, राइट। आप मानो ना मानो, एट द एंड आपकी जितनी भी विल पावर है, आपके खुद की जितनी भी motivation है, वो सब फेल हो जाती है आपके इन्वायरमेंट के आगे। अगर आपका इन्वायरमेंट बाय डिफ़ॉल्ट वैसा है जो पढ़ने वाला है, तो तुम भी वैसे बन जाओगे। अगर आपका इन्वायरमेंट ऐसा है जहाँ पर तुम तो बहुत सही बच्चे हो, लेकिन तुम्हारे बाकी हैं जो इतने अच्छे नहीं हैं, तो तुम भी उनके जैसे बन जाते हो, ठीक है, because you are the average of 5 people around you, okay, and that is very true. तो अपने जो फ्रेंड्स हैं बहुत ज़्यादा सही तरीके से चूज़ करने हैं। दूसरी बात, at the end it's okay यार, फ्रेंड्स में आपको हमेशा कहीं ना कहीं आप इमोशनल भी हो जाते हो, यार ये तो मेरी बेस्ट फ्रेंड थी, या तो ये मेरी बेस्ट दोस्त थी, ये इसने उसके साथ कैसे कर लिया है ना, ये उसकी फ्रेंड कैसे बन गई। इन सब चीज़ों में नहीं पड़ना। बहुत सारे बच्चे इमोशनल फ्रेंडशिप, यारी दोस्ती में पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, स्टडी से फोकस हट जाता है, फिर स्टेटस पे हैं, ये मेरी दोस्त तो दगा निकली, कुछ लोग तो ऐसे होते हैं, स्टेटसबाजी नहीं करनी, ठीक है। इन सब चीज़ों से आपका टाइम, आपकी एनर्जी, आपकी मेंटल पीस ख़राब होती है, जिसकी वजह से आप अपने गोल से दूर हो जाते हो। इन सब चीज़ों में बिल्कुल भी नहीं पड़ना। Starting से अवेयर रहना है आपको हर पॉइंट पे कि ये चीज़ें मेरे साथ क्या हो रही हैं। मैं आपको हर चीज़ इतने डिटेल में क्यों बता रही हूँ और ये वीडियो भी I can see थोड़ा लंबा हो जाएगा, because I want कि अगर आपने Starting में ये चीज़ें सुन लेना या फिर समझ ली तो आपको हमेशा याद रहेगा कहीं ना कहीं दिमाग में कि नहीं, मनीषा दीदी ने ये सब चीज़ें बताई थी हमें, तो आपको रहेगा कि जब ये चीज़ें आपके साथ हो भी रही होंगी ना, you will be strong, because कि हाँ यार इन सब चीज़ों में नहीं पढ़ना, ये सब ऐसे ही फालतू के खेल है दुनिया के, ठीक है, ये सब चलता रहेगा, दोस्त आएंगे दोस्त जाएंगे, चाहे तुम्हारा कोई कितना मर्जी बेस्ट फ्रेंड कोई ना हो, ठीक है, सब चले जाते हैं एक पॉइंट के बाद, सब study करने कोई अब्रोड चला जाता है, कोई दूसरी study, कोई दूसरी सिटी चला जाता है, फिर तो हार्डली कोई फ़ोन भी करता है उसको। अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, बहुत सारे लोगों का यही एक्सपीरियंस है। जब हम भी class 10th में, 10th में थे, ट्वेल्थ में थे, कॉलेज में थे ना, ऐसे ही लगता था यार लोग तो ऐसे ही कहते हैं, मेरे फ्रेंड्स ऐसे नहीं है, मेरी फ्रेंडशिप तो बहुत स्ट्रांग है, है ना। बट ऐसा ही होता है, सब अलग-अलग अपनी लाइफ में सेटल डाउन हो जाते हैं, टाइम ही नहीं मिलता किसी को किसी के लिए, क्योंकि सब अपनी लाइफ में इतना ज़्यादा बिजी हो जाते हैं अपने झमेलों में, किसी को किसी के लिए टाइम नहीं मिलता। ओके, तो कभी भी किसी फ्रेंड्स के चक्कर में अपने आप को दुखी मत करना, उसने मुझे बर्थडे विश नहीं करा, उसने मुझे गिफ्ट नहीं दिया, वो तो किसी और के साथ जाके बैठ गई। Okay, at the end it will be okay, everything is okay, ठीक है, this is your life, this is your journey, so be happy in that. Okay, तो इसी के साथ अब मैं जो है एंड करती हूँ इस वीडियो को, ठीक है। I hope कि आपको जो भी मैंने सारी चीज़ें बताई हैं इसको आपने थोड़ा सा नोट डाउन कर लिया हो या फिर अपने दिमाग में ढंग से नोट डाउन कर लेना जो भी मैंने चीज़ें आपको बताई हैं, और इसको याद रखना, ठीक है। जो ये लास्ट वाली tips है ना, these are the life tips, ये आपको हर जगह देखने को मिलेंगी और आपको इनमें भी स्ट्रॉन्ग बनना है। बाकी class 10th में आपकी जो एम है उसको हमेशा याद रखना है कि भाई आपको क्या बनना है या फिर आप क्यों कर रहे हो ये सब, ये आपको हमेशा गाइड करेगी सही रास्ते पे जाने के लिए। सो, मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, till then bye bye, take care. आपको किसी स्पेशल टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता देना कि दी इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, ये लेकर आना। And okay, bye, take care.